ठंड में गर्मा गर्म खाने का मज़ा ही कुछ और है। बनाने का तो बिल्कुल मन नहीं करता, लेकिन गर्म गर्म खाने का और साथ में गर्मा गर्म अच्छी सी चाय पीने का बहुत मन होता है। तो आज मैं बना रही हूँ बिहार की फेमस चूड़ा मटर की रेसिपी, जिसे बहुत ही ज़्यादा बनाना आसान है और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊँगी और फटाफट से बन जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ मैंने लिया है डेढ़ कप चूड़ा, ये मोटा वाला चूड़ा है जिससे poha बनाया जाता है। उसको छन्नी से छान लेंगे और उसके डस्ट को निकाल लेंगे जो बारीक बारीक उसमें कड़ होते हैं। और एक कढ़ाई में मैंने ले लिया है दो चम्मच तेल और बड़ा वाला चम्मच मैंने यूज़ किया है तेल के लिए, क्योंकि तो चूड़ा भूनने में थोड़ा सा ज़्यादा तेल लगता है। और उसमें एक छोटा चम्मच डाल देंगे जीरा, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, दो तीन सूखी लाल मिर्च, तेज़ पत्ता डाल दिया है मैंने और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। और इसमें डाल देंगे जो छन्नी से छान कर मैंने चूड़ा रखा है उसे। तो चूड़ा को poha ही कहते हैं, जो मोटा वाला poha आता है, poha मटर हम लोग बनाते हैं, वही चूड़ा यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। बस इसे ड्राई हमें रोस्ट करना है, क्योंकि उसे हम लोग धुल कर अच्छे से तब बनाते हैं, लेकिन इसे बिना धुले अच्छे से इसको धीमी आंच पे भुनेंगे। जब ये धीमी आंच पे भुनेंगे तो ये अच्छी तरह से पक जाता है और थोड़ा सा फूल जाता है, तो ये काफ़ी क्रिस्पी भी हो जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो इसे पाँच से छः मिनट लगेगा धीमी आंच पे भुनने पे। लो टू मीडियम फ्लेम पे भुने, जैसा बीच में ज़रूरत हो तो फ्लेम को थोड़ा सा तेज़ कर लें या लो कर लें। तो ये देखिए अब भुन चुका है। अब इस तरह से थोड़ा सा हाथों से प्रेस करके देखेंगे, बहुत ही आसानी से ये टूट जाता है और बहुत ही क्रिस्पी हो जाता है। तो ये समझिए कि अच्छी तरह से भुन चुका है। गैस की फ्लेम को अब बंद कर देंगे। आपको पता है कि ये matarchura बहुत ही ज़्यादा बिहार और यूपी में फेमस है और बहुत ही अच्छा लगता है इसे खाने में। तो आप इसे एक बार ज़रूर इस सीज़न में बनाइएगा और एक बार बनाएंगे तो आपका बहुत मन करेगा कि फिर से इसे बना कर खाएँ। तो इसे एक थाली में मैंने निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई को साफ़ करके उसमें दो चम्मच तेल डाल दिया है और आधा कप यहाँ पे मैंने कच्ची मूंगफली ली है और उसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। तो कच्ची मूंगफली भून कर matarchura में डालने से क्या होता है, बहुत ही अच्छा सा क्रंचीनेस आता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। अब फिर जो तेल बच गया है उसी तेल में डाल देंगे एक छोटा टुकड़ा अदरक को कद्दूकस करके और उसी में डाल देंगे प्याज बारीक कटा हुआ जो लच्छे में काट कर मैंने लिया है दो, और तीन चार हरी मिर्च को बीच से कट करके इसमें डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को ट्रांसलूसेंट होने तक अच्छी तरह से पका लेंगे। तो ये प्याज अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें आधा कप हरी फ्रेश मटर डाल देंगे। तो आप फ्रोज़न मटर का यहाँ यूज़ नहीं करिएगा क्योंकि उसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है। जो फ्रेश मटर इस समय आ रहे हैं वही डालिएगा। और चुटकी भर डाल देंगे हींग। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसमें आता है। और एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हल्दी डाल देंगे। हल्दी चूड़ा में मैंने पहले से डाला है इसलिए थोड़ा सा यहाँ मैंने डाला। और नमक स्वादानुसार डाल देंगे।
तो नमक डालने से मटर अच्छी तरह से जल्दी पक जाता है। अब इसे ढक देंगे और तीन से चार मिनट तक इसे पकाएँगे जब तक कि मटर अच्छी तरह से पक ना जाए और अंदर तक सॉफ्ट ना हो जाए। तो अगर मटर फ्रेश है तो बहुत जल्दी पक जाता है, लेकिन कुछ मटर के दाने क्या होते हैं कि कड़े आते हैं। तो अगर आपको लगे कि मटर अच्छी तरह से पक नहीं पा रहा है तो क्या करिए तो थोड़ा सा पानी डाल के इसे पका लें। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं मटर अच्छी तरह से अभी थोड़ा पका नहीं है। तो इसे फिर से पकाएँगे और इसे ढक देंगे। तो दो तीन चम्मच आप पानी डाल देंगे तो वो बहुत जल्दी पक जाता है, लेकिन पानी को फिर अच्छी तरह से आप सुखा लीजिएगा। तो ये देखिए मटर अच्छी तरह से अब पक चुका है। तो आप इसे ज़रूर इस सीज़न में बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी ये बनता है। और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिएगा। हमारी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्त में और रिलेशन में। तो चूड़ा इसमें जो भून कर मैंने रखा था उसको डाल दिया है और अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक धीमी आंच पे अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिला लेंगे, जिससे कि नमक जो मैंने मटर में डाला है चूड़ा में भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो आप इसे रख नहीं सकते हैं, आपको इसे फ्रेश बनाकर ही खाना होता है क्योंकि इसमें प्याज और मटर होता है तो ये लंबे समय तक चल नहीं सकता है। तो ताज़ा बनाकर खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी और क्रिस्पी लगता है। और गर्मा गर्म मैंने अदरक वाली चाय बनाई है, तो ये देखिए मैं तो चली इसे खाने, आप भी ज़रूर बनाइए और बताइए कैसा बना। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Take care and bye.